नमस्कार दोस्तों, Sports Engineer में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है deepak bhalothiya और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे anatomy and physiology के टॉपिक Muscular System के क्वेश्चन आंसर्स का। anatomy और फिजियोलॉजी के सेल जो टॉपिक है उसके दो वीडियोस पहले आ चुके हैं और इस सब्जेक्ट का ये तीसरा वीडियो है। धीरे धीरे anatomy एंड फिजियोलॉजी के सभी टॉपिक्स को हम कवर कर लेंगे। आज पहला पार्ट है ये Muscular System का, इसके क्वेश्चन आंसर्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Sports Engineer टाइप कीजिए अगर आप सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं, और सभी वीडियोस के पी डी एफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में इन सभी के लिंक्स आपको मिल जाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आइसोमेट्रिक व्यायाम है इसमें मांसपेशियों की लंबाई खालिस्तान है। Isometric exercise in which muscle length is. तो देखिए, आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज के बारे में स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की जो वीडियोस थी उनमें हमने देख लिया था, एक बार फिर इसको डिस्कस कर लेते हैं। एक तो देखिए इसमें नाम है आइसो, एक नाम है मैट्रिक। आइसो का मतलब होता है सेम या फिर कांस्टेंट, जो चेंज नहीं होता उसको बोलते हैं आइसो। मैट्रिक का मतलब होता है मेजरमेंट, मेजरमेंट का मतलब हो गया उसकी लेंथ है लंबाई। तो हमें ये पूछा गया है कि आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज के अंदर मसल लेंथ में क्या फर्क पड़ता है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? समान। A is the correct answer. Isometric exercise के अंदर मसल की जो लेंथ है उसमें कोई चेंज नहीं होता, वो वैसी की वैसी रहती है। ये देखिए कि जो भी आप चारों एक्सरसाइज देख रहे हो इसमें मसल की लेंथ में कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा, लेकिन मसल पे टेंशन जरूर आ रही है, उस पर एक फोर्स जरूर अप्लाई हो रहा है। ये देखिए प्लैंक में यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर फोर्स लगता है। ऐसे ही वॉल सिट में भी मूवमेंट नहीं होती, लेकिन बॉडी पे फोर्स जरूर लगता है। साइड प्लैंक देख लीजिए, इसके अंदर भी आपकी पोजीशन तो सेम रहेगी, आपका मूवमेंट कोई भी नहीं रहेगा, लेकिन बॉडी पे इफेक्ट जरूर करेगी ये एक्सरसाइज। उसी तरीके से ये एक्सरसाइज है। तो इन चारों एक्सरसाइज से हम समझ सकते हैं कि आइसोमेट्रिक व्यायाम जो होता है उसके अंदर मसल लेंथ में कोई चेंज नहीं होता, वो एज it is रहती है, वो सेम रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पिछली जांघ की मांसपेशियां खालिस्तान भी कहलाती हैं। The posterior thigh muscles are also called. पिछली जांघ की मसल्स का मतलब हो गया कि आपके जो लेग हैं उसकी पीछे की जो थाई मसल्स हैं उनको क्या बोलते हैं। तो राइट आंसर क्या है इसका? हैमस्ट्रिंग्स। देखिए डायग्राम में देखते हैं, ये देखिए ये आपकी हैमस्ट्रिंग्स मसल है। हैमस्ट्रिंग में टोटल तीन मसल्स आती हैं। ये बाइसेप्स फिमोरिस है, ये सेकंड नंबर की मसल है, और ये तीसरे नंबर की मसल है सेमी टेंडिनोसस। इन तीन मसल्स से मिलकर हमारी पूरी एक हैमस्ट्रिंग मसल्स बनती है। इन तीन मसल्स का एक ग्रुप होता है, उसको बोलते हैं थाई मसल या फिर हैमस्ट्रिंग्स की मसल। और बाकी ऑप्शंस को हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये है गैस्ट्रोनीमियस। गैस्ट्रोनीमियस मसल आपकी ये होती है, आपकी काफ में जो ऊपर उठी हुई मसल है वो होती है गैस्ट्रोनीमियस मसल। फिर है ग्लूटियस। ग्लूटियस मसल्स आपकी हिप की मसल्स को बोला जाता है। ये भी एक मसल्स का पूरा ग्रुप होता है। तो ग्लूटियस मसल्स कहाँ होती है? आपकी हिप में होती है। क्वाड्रिसेप्स होती है थाई में फ्रंट की मसल। ये जो आपका पैर है इसके आगे की मसल्स हैं वो होते हैं क्वाड्रिसेप्स। क्वाड्रिसेप्स में टोटल चार मसल्स का एक ग्रुप होता है। इन सभी को हम धीरे धीरे डिस्कस कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तकनीकी शब्दों में मांसपेशीय खिंचाव खालिस्तान कहलाता है। In technical terms muscular stretch is called. तो देखिए ऑप्शंस आपके सामने है, मोच, तनाव, घर्षण, विमूढ़ता। लेकिन मांसपेशीय खिंचाव को तकनीकी शब्दों में क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्ट्रेन। मसल में स्ट्रेन होता है, मसल में स्प्रेन, फ्रिक्शन ये सब नहीं होता। आप कभी भी ये बिल्कुल नहीं सुनोगे, आप मसल पुल या फिर मसल स्ट्रेन सुनोगे। तो इस चीज को आप ध्यान में रखिए कि तकनीकी शब्दों में मांसपेशीय खिंचाव को तनाव कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के वजन का कितना वजन स्वैच्छिक मांसपेशियों का होता है? How much weight of human body weight does voluntary muscle have? तो देखिए वॉलेंट्री की बात यहाँ पे आ गई, स्वैच्छिक मांसपेशियों की बात है। एक होते हैं इनवॉलेंट्री मसल्स, इसके आगे इन लग जाएगा तो वो हो जाएंगी इनवॉलेंट्री मसल्स। वॉलेंट्री का मतलब आप सबसे पहले समझ लीजिए, इसका मतलब ये होता है कि ऐसी मसल्स जिनको हम हमारे अकॉर्डिंग यूज करते हैं, जिन पे हमारा कंट्रोल होता है। मेनली आप अगर देखते हो तो उन पे हमारा कंट्रोल होता है। जैसे कि आपका हाथ की मसल है और हाथ को आपको ऊपर की साइड करना है या फिर नीचे की साइड में लेकर जाना है। ऐसे ही लेग्स की जो मसल्स हैं उनमें आप पैर चलाते हो या फिर दौड़ते हो, भागते हो, उन सब में जो मसल्स काम में आती हैं वो वॉलेंट्री मसल्स काम में आती हैं, स्वैच्छिक मांसपेशियां बोलते हैं उन मसल्स को। उसके बाद इनवॉलेंट्री। इनवॉलेंट्री का मतलब ये हो गया जैसे आपने खाना खाया, खाने में आपका हाथ यूज हुआ, आपने खाने को चबाया, लेकिन जो अंदर की प्रोसेस है उसका डाइजेशन है, जब खाना पचता है उस पर आपका बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं है। तो वो जो काम करती हैं आपके बॉडी के अंदर जो भी मसल्स काम करते हैं उनको इनवॉलेंट्री मसल्स बोलते हैं, जिन पे हमारा कंट्रोल नहीं होता, बॉडी अपने आप काम करती है, उन मसल्स को इनवॉलेंट्री बोला जाता है। तो छोटी छोटी चीजें थी इनवॉलेंट्री और वॉलेंट्री के बाद में एक कार्डियक मसल भी होती है। कार्डियक का मतलब तो आप समझ गए होंगे, ये मसल होती हैं हार्ट के अंदर, आपका जो हृदय होता है उसकी मसल्स को बोला जाता है कार्डियक मसल्स। तो इसका आंसर देख लेते हैं, राइट आंसर क्या है? Forty percent.
चालीस परसेंट वॉलेंट्री मसल्स होती हैं हमारी टोटल बॉडी वेट की। जैसे कि आपका सौ के जी वेट है तो उसमें से चालीस के जी वेट किसका होगा? वॉलेंट्री मसल्स का होगा, स्वैच्छिक मांसपेशियों का होगा। ये देख लीजिए, वॉलेंट्री मसल्स का एग्जाम्पल है। जैसे कि आपकी बाइसेप है और ट्राइसेप है, हाथ को आप मोड़ रहे हो तो वो किस कैटेगरी के अंदर आएगा? वॉलेंट्री मसल्स के अंदर। इसी तरीके से इनवॉलेंट्री मसल्स में देखिए, liver, gall bladder, intestine, stomach, ये सभी आते हैं इनवॉलेंट्री मसल्स के अंदर, जिन पे आपका कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं होता, ये ऑटोमेटिक हमारी बॉडी में काम करती रहती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। काफ पिंडली मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम है। The scientific name of calf muscle is. तो पिछले क्वेश्चन में हमने देख लिया था कि काफ मसल को क्या बोला जाता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Gastrocnemius. A is the correct answer. पिंडली की जो मांसपेशी है उसको गैस्ट्रोनीमियस बोला जाता है। ये देखिए, अगर काफ मसल की बात की जाए तो काफ में टोटल तीन मसल्स होती हैं, लेकिन सबसे बड़ी मांसपेशी है गैस्ट्रोनीमियस, इसलिए काफ मसल को गैस्ट्रोनीमियस बोला जाता है। ये देखिए, ये बाहर आपको दो हेड की मसल्स दिखाई देती है पिंडली में, ये होती है गैस्ट्रोनीमियस मसल। एक होती है सोलियस मसल, इसके नीचे जो एकिलिस टेंडन है उससे जुड़ी हुई होती है ये मसल्स। तो ऊपर की साइड में है गैस्ट्रोनीमियस, उसके नीचे जो फ्लैट मसल है वो होती है सोलियस मसल, और एक तीसरे नंबर की मसल होती है प्लांटेरिस मसल। ये देखिए, ये एक तार की शेप की होती है, अंदर गैस्ट्रोनीमियस के पीछे की साइड में ये मसल्स होती हैं। तो टोटल एक, दो और तीन, ये तीनों मिलके बनाती हैं काफ मसल। काफ में मांसपेशियां प्लांटर, गैस्ट्रोनीमियस और सोलियस, इनको आप ध्यान में रखिए। लेकिन साइंटिफिक नेम अगर काफ मसल का पूछा जाए तो मोटा मोटा हमें गैस्ट्रोनीमियस को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वह पेशी जो सिर को घुमाती है, muscle that turns the head. हमारा जो हेड है उसको घुमाने के लिए यहाँ पे जो मसल्स होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं, ये हमें पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। ये देखिए, sternocleidomastoid, splenius capitis, longissimus capitis, ये तीनों मसल्स काम में आती हैं हमारे हेड को टर्न करने के लिए। ये आप डायग्राम में देख सकते हो, ये सभी मसल्स हेल्प करती हैं हमारी हेड को घुमाने के लिए, हमारे सर को टर्न करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। व्यायाम के दौरान मांसपेशियों की ऐंठन को किसके द्वारा रोका जा सकता है? By whom can muscle spasm be prevented during exercise. तो हमारी मांसपेशियों में जो ऐंठन आ जाती है उसको रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, ये हमें पूछा गया है। राइट आंसर क्या है इसका? उपरोक्त सभी। हमें कम वसा वाला कैल्शियम युक्त आहार लेना चाहिए, पोटेशियम जिस खाने में हो वो खाना खाना चाहिए, और बी कॉम्प्लेक्स के विटामिन और वाटर लेने चाहिए। बी कॉम्प्लेक्स में बहुत सारे विटामिन आते हैं, और उसके साथ साथ हमें वाटर इंटेक करना चाहिए, जल का ग्रहण करना चाहिए। ये तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगर ये आप यूज करते हो तो आपकी मसल्स में ऐंठन नहीं आएगी, मसल में क्रैम्प नहीं आएगा।
आठवां क्वेश्चन है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां हैं? How many muscles are there in human body? Right answer क्या हो जाएगा? Six three nine. देखिए मसल्स तो छह सौ पचास के लगभग होती हैं, इससे भी ज्यादा होती हैं, लेकिन छह सौ उनतालीस सिक्स थ्री नाइन ये नंबर है, आपको एग्जाम में ऑप्शंस में देखने के लिए मिलेगा। अगर छह सौ पचास आता है तो आप वहां पे इसको आप सही कर सकते हैं। बहुत ज्यादा एक्यूरेट नंबर नहीं है, अप्रोक्सीमेट ये हमें बताया गया है कि छह सौ उनतालीस संख्या में होती हैं शरीर में हमारे मांसपेशियां। नवा क्वेश्चन है, प्रोनेटर टेरेस मांसपेशियों का संबंध शरीर के किस अंग से है? With which part of the body is the pronator teres muscle related? एक मसल आई है प्रोनेटर टेरेस नाम की, उसका संबंध हमारे बॉडी में कौन से पार्ट से है, ये हमें पूछा गया है। राइट आंसर क्या है? भुजा। A is the correct answer. Arm में हमारे होती है ये मसल, देखते हैं कहाँ होती है। ये देखिए, ये है प्रोनेटर टेरेस, ये हमारे सुपाइनेशन और प्रोनेशन में हेल्प करती है। अब सुपाइनेशन और प्रोनेशन हम किनेसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स की क्लास में पढ़ चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा देख लेते हैं। जब आपकी हथेली सामने की तरफ हो, फ्रंट साइड में हो, तो वो होगा सुपाइनेशन, और जब आप अपने रिस्ट को, अपने हथेली को पीछे के साइड में ले जाते हैं, बैकवर्ड साइड में ले जाते हैं, वो हो जाएगा प्रोनेशन। तो ये दोनों प्रोसेस हैं, इसमें प्रोनेटर टेरेस मसल फंक्शन में आती है, वो मसल काम में आती है। एक होती है प्रोनेटर क्वाड्रेटस, ये मसल भी सुपाइनेशन और प्रोनेशन में हेल्प करती है। तो आप इन दोनों को ध्यान में रखिए कि प्रोनेटर जहां पे नाम आ गया तो आपको वो करना है भुजा में। हमारे हाथ में ये दोनों मसल्स होती हैं और दोनों किस में हेल्प करती हैं? सुपाइनेशन और प्रोनेशन के जो बॉडी मूवमेंट है उसके अंदर हेल्प करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशियां कहाँ होती हैं? Where are the most powerful muscles in the human body? Right answer क्या हो जाएगा? जबड़े में। ये देखिए, ये मसेटर मसल है, इसको सबसे पावरफुल मसल कहा जाता है हमारी ह्यूमन बॉडी की। अब देखिए, ये बहुत ही डिबेटेबल बात है, एकदम क्लियर नहीं है। बहुत सारे फिजियोलॉजी के जानकार हैं वो जबड़े की मांसपेशी को सबसे मजबूत मानते हैं, और कुछ फिजियोलॉजिस्ट मानते हैं कि हमारी जो ग्लूटियस मसल्स होती हैं और हमारी थाई की मसल्स होती हैं, जैसे रेक्टस फिमोरिस हो गई, ये मसल्स सबसे ज्यादा मजबूत होती हैं। तो आपको एग्जाम में जब ऑप्शंस मिलेंगे ये तीनों एक साथ नहीं मिलेंगी, इनमें से आपको सबसे सही आंसर करना है। जैसे कि क्वेश्चन में कई बार थाई मसल के बारे में पूछ लिया जाएगा कि हमारी बॉडी की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल कौन सी होती है, तो उसमें रेक्टस फिमोरिस ऑप्शन होगा, तो आप वहां पे वो सही कर दीजिए। आपको ग्लूटियस के बारे में भी पूछ सकते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट मसल्स की कैटेगरी में। तो ये थोड़े से कंफ्यूजिंग से क्वेश्चंस हैं, इसीलिए इनको इंक्लूड किया गया है। तो आप इनको थोड़ा सा स्मार्टली तरीके से सॉल्व कीजिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। हमें प्रश्न में क्या दे रखा है वो हमें देखना है। इसमें ऑप्शन में हमें दे रखा है पाँव में, पेट में, जबड़े में, बाहों में। सबसे शक्तिशाली मसल हमें पता है जबड़े में होती है। अगर यहाँ पे जबड़ा ना होके जांघ आता, थाई आता, तो हम ऑप्शन में कर देते थाई, क्योंकि रेक्टस फिमोरिस को भी कई फिजियोलॉजिस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट मसल की कैटेगरी में लेकर आते हैं।
ऐसे कोई कैटेगरी हम नहीं बना सकते कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल उसको हम डिसाइड कर देते हैं। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था physical education की, और उसमें जबड़े में जो ऑप्शन है सी, इसको राइट माना गया था, इसको सही माना गया था, इसलिए इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है, तो इसको आप ध्यान में रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में मांसपेशियों के प्रकार होते हैं। What are the types of muscles in the human body? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री एवं कार्डियक। ये देखिए, ये कार्डियक मसल है, ये वॉलेंट्री है और ये इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री के बारे में हम लास्ट क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं। और यहाँ पे ये कार्डियक मसल है, कार्डियक मसल हो गया, हार्ट की मसल्स को बोला जाता है। अब देखिए वॉलेंट्री मसल्स को स्केलेटल मसल भी कहा जाता है और इनवॉलेंट्री होती है स्मूथ मसल्स। तो ये कैटेगरीज है मसल्स की, इनमें आप कंफ्यूज मत होइए। ये स्केलेटल मसल आ गया तो उसमें हम क्या करेंगे, या फिर स्मूथ मसल आ गया तो उसको हम कौन सी कैटेगरी में रखेंगे। तो स्केलेटल मसल को वॉलेंट्री मसल्स कहा जाता है, स्मूथ मसल्स हमारी होती हैं इनवॉलेंट्री मसल्स, जिन पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, वो ऑटोमेटिक काम करती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मांसपेशियों को सुदृढ़ एवं सुडौल रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है। What is the most important factor for keeping muscles strong and shapely? तो देखिए हमारी मांसपेशियां स्ट्रॉन्ग और शेप में कब आएंगी, ये हमें पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। आपको मसल्स को शेप में लेके आने के लिए, उनको टोन करने के लिए, स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आपको एक्सरसाइज भी करनी पड़ेगी, साथ में आपको अच्छा खाना भी खाना पड़ेगा, न्यूट्रिशनल डाइट भी अच्छी आपको लेनी पड़ेगी और रेस्ट भी प्रॉपर होना चाहिए। जब मसल्स में ब्रेकडाउन होता है, मसल्स के टिश्यूज फट जाते हैं, तो उनको रिकवर करने के लिए प्रॉपर रेस्ट की बहुत ज़्यादा नीड होती है, बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो ये तीनों फैक्टर काम करेंगे उसमें, इस तरीके से डी आंसर हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशियों में ऐंठन का कारण है। The reason for muscle cramp is. Muscle cramp किस रीजन से आते हैं वो हमें पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? पेशियों में खिंचाव। मसल में जो स्ट्रेन आता है उसकी वजह से मसल क्रैम्प हो जाते हैं। स्ट्रेन किसकी वजह से आता है? जब फटीग लेवल बढ़ जाता है, हमारी मसल्स में लैक्टिक एसिड जमना शुरू हो जाता है तो मसल्स में क्रैम्प आ जाता है और उन क्रैम्प्स को क्या बोलते हैं? Muscle strain. बहुत नॉर्मल सी चीज है, इसको आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, टेलर्स मसल का नाम है। The name of tailor's muscle is. देखिए ये निक नेम है, ये चार ऑप्शन है, उनमें से टेलर्स मसल किसको कहा जाता है? तो राइट आंसर देख लेते हैं, यह है sartorius. A is the correct answer. देखते हैं ये कहाँ होती है। आपके थाई के साइड सेक्शन से लेकर ये मसल आपके घुटनों तक जाती है, वहां पे ये मिलती है। तो देखिए ये इस तरीके से घूमकर मसल आती है। पैरों से जब टेलर अपना काम करते हैं तो उनमें ये मसल्स बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं, इसलिए इनको टेलर मसल कहा जाता है। डेल्टोइड के बारे में आप जानते ही हो, ये कंधे की मसल्स होती हैं। और काफ मसल्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं, कौन कौन सी तीन मसल्स हैं। हैमस्ट्रिंग मसल्स के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया है। चलिए पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं।
खेलकूद में शक्ति का प्रयोग पर कौन सा सिद्धांत लागू होता है? Which principle applies to the use of power in sports? तो देखिए बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन है कि खेल कूद में शक्ति का प्रयोग, स्पोर्ट्स में जब पावर की बात आ जाती है तो आप बिना सोचे समझे उसमें आंसर कर दीजिए मसल। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मांसपेशी। मांसपेशी के बिना शक्ति का प्रयोग या फिर पावर का यूज आप स्पोर्ट्स में कर ही नहीं सकते। तो कौन सा सिद्धांत लागू होगा, कौन सा प्रिंसिपल अप्लाई होगा? मसल का जो प्रिंसिपल है वो अप्लाई होगा स्पोर्ट्स में अगर आपको पावर चाहिए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहनी की संधि को मोड़ने एवं विस्तार में कौन सी मांसपेशियां सहायक हैं? Which muscles are helpful in flexion and extension the elbow joint? बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। राइट आंसर देख लेते हैं इसका क्या है, सी, बाइसेप्स एंड ट्राइसेप्स। हमारी कोहनी का जोड़ है उसको मोड़ने और विस्तार करने में, फ्लेक्शन और एक्सटेंशन में बाइसेप और ट्राइसेप्स यूज होते हैं। ये देखिए, ये हमारी कोहनी है, इसको मोड़ने का काम कौन कौन से मसल्स करती हैं? बाइसेप्स करती हैं और ट्राइसेप्स मसल्स करती हैं। ह्यूमरस हड्डी के दोनों साइड ये मसल्स होती हैं, ऊपर की साइड में बाइसेप्स हैं और नीचे की साइड में है ट्राइसेप्स। बाइसेप्स में दो मसल्स का ग्रुप है और ट्राइसेप्स में है तीन मसल्स का ग्रुप। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? Which element in the muscle does not make the player tired for long? ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई एक अगर आपकी बॉडी में हो, आपकी मसल्स में हो, तो आप थकोगे नहीं, प्लेयर थकता नहीं है बहुत लंबे टाइम तक। तो वो कौन सा होता है? ग्लाइकोजन होता है। कार्बोहाइड्रेट से जब बॉडी ग्लूकोज में कन्वर्ट करती है अपनी एनर्जी को, और वो स्टोर होता है हमारी मसल्स के अंदर, और वो काम करता है पावर के रूप में, हमें शक्ति देता है काम करने के लिए। और अगर ग्लाइकोजन की मात्रा हमारी बॉडी में ज़्यादा होगी तो हम लंबे समय तक थकेंगे नहीं, हमें थकान नहीं होगी। इसीलिए आपने सुना होगा कार्बोहाइड्रेट लोडिंग या फिर ग्लाइकोजन लोडिंग करते हैं कंपटीशन से पहले, वो इसीलिए किया जाता है कि लंबे समय तक खिलाड़ी को थकान महसूस नहीं हो और फिजिकल एक्टिविटीज करने में उसको प्रॉब्लम नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शरीर की सबसे मजबूत स्नायु है, the strongest muscle of the body. देखिए लास्ट क्वेश्चन में हमने जो डिस्कस किया था उसी तरीके का ये क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन बिल्कुल अलग है। physical education के क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं। तो उसमें तो राइट आंसर क्या था? मसेटर मसल, जबड़े की जो मांसपेशी है, क्योंकि ऑप्शन में वो ही दे रखा था। और इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? Rectus femoris. इस तरीके से घुमा फिरा के क्वेश्चंस दिए जाते हैं, ऐसा क्लियर कहीं नहीं लिखा हुआ कि हमारी बॉडी की एक मसल है जो सबसे ज्यादा स्ट्रांग होती है, सबसे ज्यादा मजबूत होती है। तो इसलिए ये क्वेश्चंस थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि हमें ऑप्शंस में क्या दिया हुआ है, उस तरीके से हमें राइट आंसर को चूज करना है।
तो स्ट्रॉन्गेस्ट मसल के इस क्वेश्चन में हमें ऑप्शन में कहीं भी जबड़ा या फिर मसेटर नाम नहीं दिखाई दे रहा, तो हम रेक्टस फिमोरिस को सही करेंगे। देख लेते हैं बॉडी में कहाँ पर होती है। ये देखिए, ये आपकी फीमर बोन है, उसके ऊपर की मसल होती है थाई की, इसी को बोला जाता है रेक्टस फिमोरिस। बहुत बड़ी मसल होती है और इसको भी स्ट्रॉन्ग मसल की कैटेगरी में हम कंसिडर करते हैं। तो इस चीज को आप बिल्कुल ध्यान में रखिए कि जबड़े की मांसपेशी भी स्ट्रॉन्गेस्ट मसल की कैटेगरी में आती है और रेक्टस फिमोरिस भी स्ट्रॉन्गेस्ट मसल की कैटेगरी में आती है। लेकिन आपको एग्जाम में उसी तरीके से आंसर करना है जैसा कि आपको क्वेश्चन में पूछा गया है। I hope आपको ये डाउट समझ में आ गया होगा, इसमें आप कंफ्यूज मत होइए। एग्जाम में जैसा आपको पूछा जाए उसी तरीके से आपको आंसर करना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारे शरीर में वसा तथा टिश्यू के मेल को कहते हैं। The combination of fat and tissue in our body is called. तो कॉम्बिनेशन के बाद आ गई हमारी बॉडी में, ये फैट और टिश्यू दो हमें दे रखे हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Body composition. तो बहुत ही सिंपल सा है, फैट और टिश्यू का जो कॉम्बिनेशन है वो न्यूट्रिशन बिल्कुल नहीं होता, मसल स्ट्रेंथ इनसे बिल्कुल नहीं होती कॉम्बिनेशन से, फिजिकल फिटनेस फैट और टिश्यू से नहीं होती। तो ये दोनों मिलकर हमारी बॉडी का कंपोजिशन बनाते हैं। बॉडी कंपोजिशन का मतलब ये हो गया कि हमारी बॉडी कौन कौन से एलिमेंट से मिलकर बनी है। इसमें फैट, टिश्यू, कार्बोहाइड्रेट, वाटर, ये सारी चीजें आ जाती हैं। तो ये सब जब भी आएगा, इन सब का कॉम्बिनेशन जब भी आएगा, तब आपको राइट आंसर कर देना है बॉडी कंपोजिशन, कि हमारी बॉडी कौन कौन से एलिमेंट से बनी है, कौन कौन से तत्वों से मिलकर बनी हुई है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम क्या है? What is another name for involuntary muscle. तो देखिए, वॉलेंट्री मसल हम देख चुके हैं, इनवॉलेंट्री मसल भी देख चुके हैं, लेकिन इसका सेकेंडरी नेम पूछा है। दूसरा नाम इनवॉलेंट्री मसल का क्या होता है? नॉन स्ट्रेटेड मसल, अरेखित पेशी कहा जाता है अनैच्छिक पेशियों को। और स्ट्रेटेड कौन सी होती हैं? कार्डियक मसल और स्केलेटल मसल, ये आती हैं स्ट्रेटेड कैटेगरी के अंदर। तो इनको आप ध्यान में रखिए, बहुत सारी कैटेगरीज हैं मसल्स की, मैंने आपको डिस्क्राइब इनके बारे में कर भी दिया है। टोटल तीन टाइप की मसल्स होती हैं, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री और कार्डियक। वॉलेंट्री जिन पे हमारा कंट्रोल रहता है, इनवॉलेंट्री पे हमारा कंट्रोल नहीं होता, ऑटोमेटिक काम करती हैं। कार्डियक में हार्ट की मसल्स आती हैं। और नॉन स्ट्रेटेड मसल की जब बात होती है वो होती है इनवॉलेंट्री मसल्स, और स्ट्रेटेड मसल में आती हैं वॉलेंट्री मसल्स और कार्डियक मसल्स। इस तरीके से इनकी कैटेगरी है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और चैनल पे पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए और देखते रहिए sports engineer. बहुत बहुत धन्यवाद।